गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम जो वर्कशीट जो करने वाले हैं, वह शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के द्वारा आयोजित की जा रही है। और उसका जो विषय रहेगा, वो हमारा है विज्ञान विषय, जो कि कक्षा दस के विद्यार्थियों के लिए है। तो आज की जो हमारी वर्कशीट का जो मेन टॉपिक है बच्चों, वो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। आप सोच रहे हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन क्या है तथा ये कहाँ स्थित होते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, जैसे कि आप जानते हैं, डाल्टन के प्रतिपादित किया था कि परमाणु अविभाज्य होते हैं। अविभाज्य का मतलब परमाणु के, परमाणु को हम उससे ज़्यादा छोटे टुकड़ों में नहीं तोड़ सकते। बाद में वैज्ञानिकों ने यह खोजा कि परमाणु के भीतर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन कण भी होते हैं। लेकिन बाद में यह पता चला कि परमाणु के अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं और न्यूट्रॉन भी होते हैं। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन को अपरमाणुक कण भी कहा जाता है। यानी परमाणु के अंदर क्या मौजूद होते हैं हमारे? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। इसलिए इनको क्या कहा जाता है? परमाणु के, परमाणु का भाग कहा जाता है, जिनको हम क्या बोलते हैं? अपरमाणु कण भी कहते हैं। तो चलिए हम इनके बारे में जानते हैं। तो बच्चों, आपको मैं पहले स्टार्ट करने से पहले ये बता देता हूँ कि जो डाल्टन ने एक सिद्धांत प्रतिपादित किया था, उसके अनुसार क्या होता है कि जो परमाणु का उसने एक मॉडल बताया था कि इस प्रकार से होता है। ये क्या होता है? परमाणु का न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, और नाभिक के चारों ओर क्या होते हैं बच्चों? कक्ष होते हैं। क्या होते हैं? कक्ष। इस प्रकार से कक्ष होते हैं। कक्ष, कक्ष का पहले कक्ष का नाम दिया था के, दूसरे का नाम दिया था एल। तो देखो क्या होता है इसमें, जो नाभिक होता है इसमें उसने बताया कि इसमें जो होता है प्लस चार्ज होता है, इसमें क्या होते हैं? न्यूट्रॉन प्लस में प्रोटॉन होते हैं। और जो ये कक्ष होते हैं चारों ओर, इन कक्ष के चारों ओर कौन इलेक्ट्रॉन, कौन रिवॉल्व करते हैं, कौन घूमते हैं? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन को हम ई के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। तो कक्ष के चारों ओर चक्कर को लगाते हैं इलेक्ट्रॉन, और प्रोटॉन और जो न्यूट्रॉन होते हैं वो कहाँ पे होते हैं? नाभिक में। तो चलिए हम पढ़ लेते हैं कुछ इलेक्ट्रॉन के बारे में बताया गया था। इलेक्ट्रॉन जो होता है, इसकी इलेक्ट्रॉन की खोज जो होती है वो जे जे टॉमसन ने की थी। ये पॉइंट आपको याद करना है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे टॉमसन ने। इलेक्ट्रॉन को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ई के द्वारा करते हैं। ई के द्वारा। माइनस चार्ज इसलिए लगाया गया है क्योंकि इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन पे ऋण आवेश होता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रॉन पे जो होता है वो किस प्रकार का आवेश होता है वो ऋण आवेश। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। देखो ये नाभिक है बीच वाला और इसके चारों ओर जो कक्ष होते हैं, इसके चारों ओर कौन निश्चित कक्षा में कौन गति करता है? इलेक्ट्रॉन करता है। कक्षा को कोश भी कहते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं? जो सर्कल के द्वारा, जो वर्त के द्वारा दर्शा रखे हैं आपको, इनके चारों ओर कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन लगाता है इनके चारों ओर। उसके बाद में प्रोटॉन प्रोटॉन की खोज किसने की थी बच्चों? गोल्डस्टीन ने की थी, याद रखना आपको, गोल्डस्टीन ने। और प्रोटॉन का जो सिंबल होता है, जो प्रतीक होता है, वो पी के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। और इसके ऊपर क्या होता है? प्लस चार्ज होता है। क्या होता है? Plus charge. Plus charge को हम क्या बोलते हैं? पॉजिटिव चार्ज, और हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? धनावेशित होता है। प्रोटॉन क्या होता है? धन आवेशित होता है। प्रोटॉन परमाणु के नाभिक में स्थित है। ये इसका नाभिक है, नाभिक, नाभिक के ऊपर क्या होता है? Plus charge. तो प्लस चार्ज किसके ऊपर होता है? क्यों, किसकी वजह से होता है? ये प्रोटॉन की वजह से होता है, तो प्लस चार्ज होता है, नाभिक के अंदर स्थित होता है। न्यूट्रॉन, उसके बाद में हम न्यूट्रॉन की बात करते हैं। न्यूट्रॉन की जो खोज की थी बच्चों, वो किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। याद रखना आपको, जेम्स चैडविक ने इसकी खोज की थी। उसके बाद में न्यूट्रॉन जो होता है, इसको हम एन द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, एन द्वारा। इलेक्ट्रॉन को याद रखना ई के द्वारा, प्रोटॉन को पी के द्वारा और न्यूट्रॉन को एन के द्वारा। न्यूट्रॉन उदासीन है, उदासीन मतलब न्यूट्रॉन के देखो इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, इसके ऊपर प्लस चार्ज होता है, लेकिन न्यूट्रॉन के ऊपर कोई चार्ज, कोई आवेश नहीं होता, मतलब इसके ऊपर कोई आवेश नहीं होता। न्यूट्रॉन नाभिक में स्थित होता है। कहाँ पे स्थित होता है? नाभिक में। अगर मैं बात करता हूँ फिर से, ये नाभिक होता है बच्चों, ये नाभिक है, नाभिक के चारों ओर ये क्या मान लेते हैं हम? कक्ष हैं, इस प्रकार से कक्ष हैं। नाभिक के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं? न्यूट्रॉन प्लस में प्रोटॉन, ये याद रखना आपको, न्यूट्रॉन प्लस में, न्यूट्रॉन प्लस में प्रोटॉन। और जो इसके चारों ओर ये वाले, ये क्या होते हैं? इसके चारों ओर कौन प्रेजेंट होते हैं? इलेक्ट्रॉन। इसके कक्ष के अंदर कौन प्रेजेंट होते हैं, कौन उपस्थित होते हैं? इलेक्ट्रॉन। और न्यूट्रॉन प्लस में प्रोटॉन वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? नाभिक में। ये याद रखना आपको बच्चों। उसके बाद में हम अभ्यास के कुछ क्वेश्चन करते हैं। पहला जो प्रश्न है, रिक्त स्थान भरिए। तो यहाँ पे प्रोटॉन पे आप खाली स्थान दे रखा है, क्या आवेश होता है? तो आपको पता है प्रोटॉन पे धनावेश होता है, यानी प्लस। इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है? ऋण आवेश होता है, ये भरना आपको। खालिस्तान ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। तो यहाँ पे इसका नाम भरना है, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो यहाँ पे लिखा हुआ है जे जे टॉमसन ने। तो यहाँ पे भरना आपको जे जे टॉमसन। उसके बाद में सारणी नंबर टू, सारणी नंबर टू में आपको क्या करना है? निम्न सारणी को भरिए। आवेश, देखो इलेक्ट्रॉन के ऊपर कैसा आवेश होता है? माइनस, यानी ऋणात्मक। प्रोटॉन पे कैसा होता है? धनात्मक। न्यूट्रॉन पे उदासीन, कोई चार्ज नहीं होता, नो चार्ज। स्थिति कहाँ पे होती है इसकी?
स्थिति कहाँ पे होती है इसकी? इसकी स्थिति, इलेक्ट्रॉन की स्थिति जो होती है वो कहाँ पे होती है? कक्ष में। कहाँ पे होते हैं? कक्ष। जो चारों ये कक्ष है, ये इनके इनके चारों नाभिक के चारों जो होते हैं वो कक्ष होते हैं। प्रोटॉन की स्थिति कहाँ होती है? नाभिक में होती है। यहाँ पे आपको नाभिक बनना है। न्यूट्रॉन की भी स्थिति कहाँ पे होती है? नाभिक के अंदर होती है। ठीक है बच्चों, ये आपको काम करना है। उसके बाद में चिन्ह, प्रोटॉन को हम चिन्ह किसके द्वारा, इलेक्ट्रॉन को हम किस चिन्ह के द्वारा शो करते हैं? तो ई के द्वारा, और प्रोटॉन को पी के द्वारा, और न्यूट्रॉन को एन के द्वारा। तो आपका जो सेकंड क्वेश्चन है बच्चों वो भी हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन की हम बात करते हैं, इसमें आपको सत्य और असत्य के बारे में बताना है। जो लाइन सही है वो उसके आगे आपको सत्य लिखना है, जो लाइन हमारी गलत लिखी हुई है उसको हम असत्य लिखेंगे आगे। तो न्यूट्रॉन पे धनावेश होता है, न्यूट्रॉन पे तो अभी हमने पढ़ा है कोई चार्ज नहीं होता, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये गलत है, ये बात इसकी असत्य यानी फॉल्स। इसको आप क्या भर सकते हैं, फॉल्स। उसके बाद में हम बात करते हैं सेकंड वाला पार्ट, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर घूमता है। हाँ ये बात सही है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो नाभिक के चारों ओर कक्ष में घूमते हैं, तो ये बात सत्य, यहाँ पे ट्रू यानी सत्य। प्रोटॉन पे धनावेश होता है, हाँ भाई ये बात सही है बिल्कुल, तो ये बात क्या हो जाएगी, ट्र ट्रू। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में स्थित होते हैं, बिल्कुल सही बात है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में स्थित होते हैं, बिल्कुल सही बात है। जेम्स चैडविक ने प्रोटॉन की खोज की थी, ये बात गलत हो जाएगी, क्योंकि जेम्स चैडविक ने किसकी खोज की थी, न्यूट्रॉन की की थी, ना कि प्रोटीन, प्रोटॉन की थी, ये फॉल्स हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी और आप इसको अपनी कॉपी में इसको कर लेना है। और हम तब तक हमारी जब साइंस की नेक्स्ट, नेक्स्ट वर्कशीट आती है तो इसी प्रकार से मैं आपको वीडियो के द्वारा आपकी हेल्प करता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।